सो इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं theorem 1.3 and theorem 1.4 को। Theorem 1.3 को स्टार्ट करने से पहले कुछ एग्जांपल्स लेके देखते हैं। सपोज हमारे पास यहाँ पर एक नंबर दिया गया है 196 और ये पूछा गया है कि क्या 196 डिविजिबल है 7 से, तो डिवाइड करके देखते हैं। 196 को अगर आप 7 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, seven two fourteen, seven eight fifty six. So basically यहाँ पर एक परफेक्ट इंटीजर आ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि ये प्रॉपरली डिवाइड हो सकता है 7 से। तो हम ये बोल सकते हैं कि seven, one ninety six is divisible by seven. और 196 है क्या, बेसिकली ये 14 का स्क्वायर है और ये 7 से डिविजिबल है, और हम जानते हैं कि 14 तो ऑटोमेटिकली 7 से डिविजिबल है, ये तो हम पहले से ही जानते हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ एक और नंबर लेके देखते हैं 36, क्या ये डिविजिबल है 3 से? ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि अगर आप इसको 3 से डिवाइड करेंगे तो 12 आएगा। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप इसको प्रॉपर स्क्वायर के टर्म्स में देखेंगे तो ये 6 का स्क्वायर होता है, तो ये 6 का स्क्वायर 3 से डिविजिबल है और हम ये बात जानते हैं कि 6 भी 3 से डिविजिबल है, ठीक है। तो आप एक चीज़ नोटिस कर रहे हैं कि कोई भी एक नंबर है, कोई भी एक नंबर का स्क्वायर है, वो अगर किसी एक prime number से डिविजिबल है तो आप ऑटोमेटिकली देख पा रहे हैं कि वो नंबर भी, मतलब जिस नंबर का स्क्वायर अगर पी से डिविजिबल था तो वो नंबर भी ऑटोमेटिकली पी से डिविजिबल था ही। ये तो हमें ऑब्जर्व, हम ऑब्जर्व कर पा रहे हैं, लेकिन ऐसा होता क्यों है कि ये चीज़ हम देख तो पा रहे हैं, लेकिन इसके पीछे का रीज़न क्या है? इसके पीछे का एक सिंपल रीज़न है। अगर आप यहाँ पर 196 के फैक्टर्स देखते, अगर मैं आपसे कहता कि 196 के फैक्टर्स बताइए कितने आएंगे, तो आप इसको फैक्टराइज करेंगे तो ये हो जाएगा 2 2, फिर यहाँ पर ये 7 आएगा और ये 7 आएगा। तो आपको पता चलेगा कि इसके फैक्टर्स होंगे 2 स्क्वायर इंटू 7 स्क्वायर, राइट। अब इसी तरीके से अगर मैं आपसे पूछूं कि 36 के फैक्टर्स बताइए तो आपको पता चलेगा कि ये 2 आ जाएगा, फिर यहाँ पर 2 आएगा, फिर ये 3 बचेगा, फिर ये 3 आएगा, तो यहाँ पर ये कितना आ जाएगा, 2 स्क्वायर इंटू 3 स्क्वायर। तो दोनों ही केसेस में आपको एक चीज़ पता चल रहा है कि यहाँ पर जो भी फैक्टर्स रिपीट हो रहे हैं, जो भी फैक्टर्स आ रहे हैं वो बार बार रिपीट हो रहे हैं, मतलब एक से ज़्यादा बार आ रहे हैं, एक से ज़्यादा बार इन द सेंस कि दो बार एटलीस्ट आते ही आते हैं। अगर कोई भी फैक्टर आ रहा है तो यहाँ पर दो बार आ रहा है वो, चाहे फिर वो आप 2 को देखिए, चाहे फिर वो आप 7 को देखिए, इसमें भी 2 को देखिए, 3 को देखिए, हर एक फैक्टर दो बार रिपीट हो रहा है। अब इसका मतलब ये है कि अगर ये हमारे पास नंबर था ए स्क्वायर, इसके अंदर कोई prime number पी था तो वो एक बार तो नहीं आया होगा, वो भी दो बार आया होगा। तो इसका मतलब ये है कि ये अगर prime number दो बार रिपीट हुआ है, इसके अंदर पी दो बार अगर रिपीट हुआ है, तो ऑब्वियस सी बात है कि जब हम इसका रूट करेंगे तो इस नंबर के अंदर भी तो पी आएगा, ठीक है, क्योंकि रूट करेंगे तो फिर वो एक फैक्टर हट जाएगा यहाँ पर, मतलब अगर आप इसका रूट करेंगे तो कितना होगा, सबकी पावर 1 हो जाएगी, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पर जब पी स्क्वायर आया होगा तो जब आप रूट करेंगे तो यहाँ पर पी आ जाएगा। तो ऑटोमेटिकली आपको पता चल रहा है कि ए स्क्वायर अगर पी से डिविजिबल है तो ए भी पी से डिविजिबल होगा।
ये था प्योर लॉजिक। अब हम इसको किस तरीके से प्रूफ करके दिखाएंगे? प्रूफ करके दिखाने के लिए आपको सिर्फ कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ एक चीज़ दिखानी है कि यहाँ पर मान लेते हैं हमारे पास एक नंबर है ए, जो कि अगर उसके फैक्टर्स अगर आप लिखते हैं तो ये P one, P two, P three इस टाइप के फॉर्म में आता है, अप टू पी एन ले लेते हैं। इस टाइप के फॉर्म में इसका यहाँ पर फैक्टराइजेशन हो गया, प्राइम फैक्टराइजेशन। अब आप इसका जब स्क्वायर करके देखते हैं तो ये कितना होगा, ये पी वन का स्क्वायर हो गया, ये पी टू का स्क्वायर हो गया, ये पी थ्री का स्क्वायर हो गया, and so on up to P N का स्क्वायर, राइट। अब आप देखिए कि अगर ये ए स्क्वायर पी से डिविजिबल है, अगर ये स्क्वायर पी से डिविजिबल है तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर कहीं ना कहीं पी स्क्वायर आ रहा होगा। अगर ये स्क्वायर डिविजिबल है पी से तो यहाँ पर पी, पी स्क्वायर कहीं ना कहीं आ रहा होगा। तो अगर यहाँ पर पी स्क्वायर आ रहा है तो ऑटोमेटिकली इस जगह पर भी पी आएगा ही आएगा। ये थी हमारी प्रॉपर तरीके से थ्योरम। और इसके अंदर अगर आप इस थ्योरम को लिखेंगे तो क्या लिखा जाता है, तो कहा जाता है कि let P be a prime number. इसको आप prime number ले लीजिए, ये होता है हमारा prime number. अगर ये है if P divides, divides a square then P also divides, then P also divides a, where a is a positive number, जहां पर ए एक हमारे पास positive integer है, ठीक है। ये होता है थ्योरम। ऑल्दो मैंने इसको पूरा प्रॉपर लैंग्वेज के टर्म्स में नहीं लिखा है, बस मैंने सिर्फ और सिर्फ शॉर्टकट में लिखा है कि किस तरीके से मतलब प्रेजेंट किया जाता है। आप इसको लैंग्वेज के टर्म्स में लिख ही सकते हैं एग्जाम में। तो ये पार्ट आपका क्लियर हो गया कि किस तरीके से 1.3 थ्योरम डिराइव हुई है और किस तरीके क्या होता है इसके पीछे का लॉजिक, ये हमने डिस्कस कर लिया। अब इसका जो यूज़ होता है वो 1.4 थ्योरम जो है उसमें यूज़ होता है, इसका प्रॉपर यूज़ होता है। तो अब हम देखते हैं कि 1.4 थ्योरम है क्या। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर 1.4 थ्योरम ये कहती है कि हमें ये प्रूफ करना है कि root two एक irrational number है। Prove that root two is a irrational number, ये हमें प्रूफ करना है, ये चीज़ हमें प्रूफ करनी है, ठीक है, या शो करनी है। तो अब आप देखिए कि root two एक irrational number है कि नहीं है, ये तो हमें पता नहीं है, ठीक है। मान के चल लेते हैं कि हमें नहीं पता है, ठीक है। ऑल्दो वैसे तो हमें पता है कि irrational है, लेकिन मान लेते हैं कि ये root two irrational नहीं है। Suppose let root two be a rational number, root two be a rational number. अब हमने इसको सपोज कर लिया कि ये हमारे पास एक रेशनल नंबर है, तो हम बोल सकते हैं ना कि किसी भी रेशनल नंबर को आप पी बाई क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर पी बाई क्यू ले लिए दो नंबर, ठीक है। और ये जो पी बाई क्यू है ये नंबर क्या होंगे, अगर आप देखेंगे पी बाई क्यू तो ये क्या होने चाहिए, तो हम ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर P and Q are co prime, ठीक है, कई लोग इसमें बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं कि P और Q को आपने को प्राइम बोला है तो ये को प्राइम है क्या। तो रियलिटी में मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जब भी को प्राइम की बात आती है तो ये को प्राइम का मतलब ये नहीं होता है कि ये P और Q प्राइम होना ज़रूरी है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। सपोज को प्राइम नंबर्स ये भी हो सकते हैं जिसमें टू और थ्री दोनों प्राइम नंबर्स भी हैं और साथ में एक दूसरे के लिए भी को प्राइम है, लेकिन यहाँ पर थ्री और फोर भी एक को प्राइम हो सकते हैं, जहाँ पर थ्री तो prime number है लेकिन फोर एक कंपोजिट नंबर है, स्टिल ये दोनों एक दूसरे के लिए को प्राइम है। ठीक है, और साथ में आप ऐसा ही बोल सकते हैं कि सपोज आपके पास यहाँ पर कोई नंबर है four and then twenty one, ये भी को प्राइम है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि कोई दो नंबर को प्राइम है तो इसका मतलब वो दोनों नंबर प्राइम भी थे, ऐसा कोई नेसेसिटी नहीं है। ये भी आप बोल सकते हैं कि यहाँ पर अगर दो नंबर हैं, उन दोनों के बीच में अगर कॉमन फैक्टर वन है, इन दोनों के बीच में कोई भी कॉमन फैक्टर तो नहीं है ना, तो इसका मतलब ये है कि एक दूसरे से कैंसिल आउट नहीं होंगे। तो एक दूसरे के रेस्पेक्ट में ये प्राइम है कि इसके रेस्पेक्ट में ये प्राइम, इसके रेस्पेक्ट में ये प्राइम, क्योंकि इन दोनों के बीच में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। तो को प्राइम नंबर्स वो होते हैं जिनके बीच में कोई कॉमन फैक्टर नहीं होता है। ये पार्ट क्लियर हो गया। अब हम इसी से इसी चीज़ को आगे फर्दर कंटिन्यू करते हैं। तो हमें ये पता चल गया कि P and Q co prime है। अब आप देखिए कि यहाँ पर हम ये इस तरीके से लिख सकते हैं कि दोनों तरफ से अगर मैं स्क्वायर कर दूं, on squaring both sides, on squaring both side, तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर ये root 2 का स्क्वायर हो गया और ये कितना हो गया P square by Q square. So this implies two is equal to P square by Q square. ठीक है, तो यहाँ पर आप बोल सकते हैं कि पी स्क्वायर की वैल्यू कितनी होगी, अगर आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा टू क्यू स्क्वायर। ठीक है, और मैंने इसको इंटरचेंज करके लिख दिया है, मतलब पी स्क्वायर वैसे एक्चुअली में आता है two Q square is equal to P square, but मैंने यहाँ पर इस तरीके से लिख दिया है। ठीक है, P square is equal to two Q square. अब आप यहाँ से एक चीज़ नोटिस करेंगे कि ये नंबर टू से डिविजिबल है कि नहीं है। हम बोल सकते हैं ना कि P square is divisible by what, divisible by two. क्यों टू से डिविजिबल है? क्योंकि इस इक्वेशन में पता चल रहा है कि यहाँ पर टू आ रहा है, टू इंटू क्यू स्क्वायर आ रहा है, मतलब ये टू का मल्टीपल तो होगा ही होगा। तो हम यहाँ से सीधा बता सकते हैं P square is divisible by two. और अभी हमने इससे पहले एक थ्योरम में किया था कि अगर ये नंबर टू से डिविजिबल है तो इसका मतलब ये है कि पी भी टू से डिविजिबल होगा। क्यों होगा? क्योंकि किसी भी स्क्वायर नंबर के अंदर एक फैक्टर एक से ज़्यादा बार रिपीट होता है, दो बार रिपीट तो मिनिमम होता ही होता है, तो पी स्क्वायर भी टू से डिविजिबल होगा ही होगा। अगर पी भी, पी स्क्वायर भी टू से डिविजिबल है तो हम ये भी तो बोल सकते हैं कि पी स्क्वायर, पी को हम two times of any number, two K ले लेते हैं, two times of any number इस फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब इसको हम ले लेते हैं फर्स्ट इक्वेशन। अगर आपका पी किसी भी एक पर्टिकुलर नंबर से रिप्रेजेंट किया जा सकता है तो इसको हम रिप्लेस कर सकते हैं इस इक्वेशन में, फर्स्ट वाली इक्वेशन में। अगर आप इसमें रिप्लेस करते हैं, मतलब ये सेकंड इक्वेशन है, from equation one and two, from equation Equation one and two क्या आएगा? तो यहाँ पर ये आ जाएगा हमारे पास टू के का square is equal to two Q square, ठीक है। अब टू के का स्क्वायर, इसको हम बोल सकते हैं four K square is equal to कितना हो जाएगा, यहाँ पर ये हो जाएगा टू क्यू स्क्वायर, टू से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा यहाँ पर टू। तो यहाँ पर हमें एक चीज़ और पता चलती है, अच्छा मैं इसको नेक्स्ट पेज पे लिख देता हूँ क्योंकि यहाँ पर ये पेज में कवर होगा नहीं। तो ये चीज़ हमें पता चल गई कि two K square is equal to Q square है। अब इसको इंटरचेंज करके लिखें तो ये Q square is equal to two K square आ जाएगा। तो यहाँ से हमें पता चल रहा है कि ये Q square is divisible by two. क्यों टू से डिविजिबल है? बाय टू, क्योंकि ये टू के फॉर्म में दिख रहा है, क्योंकि हम देख रहे हैं ना कि यहाँ पर क्यू स्क्वायर क्या है, टू के मल्टीपल के फॉर्म में है, तो हम बोल सकते हैं कि Q square is divisible by two. अगर Q square divisible by two है तो अभी हमने एक थ्योरम करी थी कि अगर स्क्वायर नंबर कोई भी एक perfect square divisible by two है तो वो दूसरा नंबर जो वो नंबर पर्टिकुलर है वो भी डिविजिबल बाय क्या होना चाहिए, टू से ही वो डिविजिबल होना चाहिए। अगर क्यू स्क्वायर टू से डिविजिबल है तो क्यू भी टू से डिविजिबल होगा। अब आप देखिए यहाँ पर क्यू भी टू से डिविजिबल है, पी भी टू से डिविजिबल था। हमने देखा था ना कि यहाँ पर पी भी टू से डिविजिबल था और क्यू भी टू से डिविजिबल है। इन दोनों से तो आपको पता चल रहा है ना कि अगर मैं इस इक्वेशन को फोर बोल देता हूँ और इस इक्वेशन को मैं थ्री बोल देता, सपोज मैंने इस इक्वेशन को थ्री मार्क किया होता और उस इक्वेशन को फोर मार्क किया होता, तो हम बोल देते ना कि from equation three and four, from equation three and four we can say that P and Q have a common factor. और कौन सा को कॉमन फैक्टर है वो, और वो common factor have a common factor, have a common factor that is two, that is two. इन दोनों के बीच में एक कॉमन फैक्टर है जो कि टू है। अब अगर इन दोनों के बीच में कॉमन फैक्टर है, इसका मतलब ये है कि P and Q, hence P and Q are not coprimes, are not coprimes. अब इसका मतलब ये है कि P and Q coprime तो नहीं है, लेकिन हमने इनिशियली क्या लिया था, हमने इन दोनों नंबर को को प्राइम ही लिया था। इसका मतलब ये है कि ये पहले ही पार्ट को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, जो हमने सपोज किया था उसी चीज़ को वो कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है। तो जो हमने स्टार्टिंग करी थी उसी का ही कॉन्ट्राडिक्शन आ गया। तो इसका मतलब ये है कि हम इस root 2 को पी बाई क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर ही नहीं सकते हैं, क्योंकि ऐसे कोई भी दो को prime number एग्जिस्ट ही नहीं करते हैं जो root 2 को रिप्रेजेंट कर पाएँ। तो इसका मतलब ये है कि hence root two can not be presented in the form of P by Q, so root two is irrational, irrational ये है। अब आप ऐसा नहीं कि root 2 के फॉर्म में ही इस तरीके से, ऐसा आपके पास रूट फाइव भी क्वेश्चन आ सकता है, रूट थ्री भी आ सकता है, रूट सेवन भी आ सकता है, किसी भी क्वेश्चन को आप इस तरीके से कर सकते हैं। आपको करना क्या है, बस स्टार्ट वहीं से करना है कि कोई भी आपके पास prime number का रूट दिया गया है और पूछा गया है कि ये रेशनल है या irrational है, ये कहा गया है कि इसको प्रूफ करो कि ये रेशनल है, तो करना क्या है कि इसको सिर्फ आप पी बाई, अब यहाँ पर रूट पी दिया है तो इसको हम पी बाई क्यू तो नहीं बोलेंगे, यहाँ पर आप ले लीजिए ए बाई बी, इस फॉर्म में ले लीजिए और बोल दीजिए कि ए और बी हमारे को प्राइम है और वहाँ से स्टार्ट करके देखिए। तो जब भी आप स्टार्ट करेंगे तो हर बार स्टेप बाय स्टेप जब आप करते चले जाएंगे तो आपको आइडिया लगता चला जाएगा कि किस तरीके से करना है, ठीक है। क्योंकि दोनों तरफ आप स्क्वायर करेंगे, फिर इस फर्दर क्वेश्चन को रिजॉल्व करेंगे, फिर आप देखेंगे कि कुछ ना कुछ इसमें प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। जैसे यहाँ पर हुआ था, यहाँ पर आपने इक्वेशन बनाई, फिर दूसरी, दूसरी इक्वेशन जब आपने बनाई तो इन दोनों को जब कंपेयर करके देखा तो आपको पता चला इन दोनों के बीच में कॉमन फैक्टर क्या है। जब आपको कॉमन फैक्टर मिला तो आपको पता चल गया कि ये को प्राइम तो थे नहीं, जो हमने पहला, पहले से अजम्पशन लिया था वही अजम्पशन गलत हो गया। तो ये ये जो हमने पूरा अजम्पशन लिया था स्टार्टिंग में ही, तो ये चीज़ हमारी पॉसिबल ही नहीं हो सकती है। ये पार्ट क्लियर हो गया। अब हम इसी से रिलेटेड कुछ एग्जाम्पल्स भी करेंगे और साथ में कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे, तो उसको हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।